Hello friends, welcome to Kunwar mobile technical. Doston aaj की वीडियो है Samsung F R P यानी गूगल अकाउंट लॉक। हम एंड्रॉयड ग्यारह, बारह, तेरह को विदाउट पीसी बाईपास करेंगे। ठीक है, आप देख सकते हैं इसमें एफ आर पी लॉक है। ठीक है, तो अगर आपका भी सेम प्रॉब्लम है तो प्लीज़ वीडियो को फॉलो करें, हम बाईपास करेंगे इसको। तो फर्स्ट आपको अपना वाईफाई कनेक्ट कर लेना है और ये हमने अपना वाईफाई कनेक्ट कर लिया है। और यहाँ पे ज़्यादा टाइम लगेगा आगे जाने में, तो अब यहाँ देखिए, यहाँ पे तीन बटन है ना, वॉल्यूम प्लस, माइनस और पावर की। हमें क्या करना है, हमें वॉल्यूम प्लस और पावर की को एक साथ प्रेस करना है। ठीक है, इसमें क्या दो तरीके से ये होता है। पहला तरीका जो है इस जो मेरे में है मैं वो बता रहा हूँ, आप देख सकते हैं वॉल्यूम प्लस और पावर की को एक साथ प्रेस कर देंगे, बस केवल प्रेस करना है, लॉन्ग प्रेस नहीं करना है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये पावर की है, ये वॉल्यूम प्लस है। ठीक है, इसको हम प्रेस करेंगे। प्रेस किया, एक मैसेज आया don't use use, हमें इसको यूज पे क्लिक करना है। ठीक है, अभी दूसरा तरीका ये है कि ये दो वॉल्यूम प्लस और माइनस होता है, इसको लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो हो सकता है आपका उस तरीका से ऑन हो। ठीक है, टॉक बैक इनेबल हो, तो आप देख लेना कि आपका किस तरीका से हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे यूज पे क्लिक करना है। अब यूज पे क्लिक करने के बाद फिर से हम वही वॉल्यूम प्लस और पावर की को एक साथ प्रेस कर देंगे। ठीक है, प्रेस करके छोड़ेंगे। अभी आप देखना हमारा टॉक बैक ओपन हो गया है। ठीक है, ये हो गया ना टॉक बैक ओपन। अगर आपका नहीं होगा इस तरीका से तो दूसरा तरीका यूज करना, वॉल्यूम प्लस और माइनस को लॉन्ग प्रेस रखना। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, जो बॉक्स है इस पे उल्टा एल प्रेस करेंगे और यहाँ पे ऊपर वाले पे डबल क्लिक करके अलाउ कर देंगे। अब यहाँ कैंसिल और यूज वॉइस कमांड है, हमें यूज वॉइस कमांड पे क्लिक करना है और इस पर फिर डबल क्लिक करेंगे और बोलेंगे गूगल असिस्टेंट। ठीक है, देखो इस पे मैंने क्लिक किया डबल, गूगल असिस्टेंट। अब यहाँ देखो गूगल असिस्टेंट बोलने के बाद हमारा असिस्टेंट ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो आप, जैसे हमें टॉक बैक अपना ऑफ करना है ना, तो वॉल्यूम प्लस और पावर की को एक साथ प्रेस करेंगे, ये हमारा टॉक बैक डिसेबल हो गया। ठीक है, अब यहाँ पे की कीपैड वाले बॉक्स पे क्लिक करेंगे और हमें यहाँ पे गूगल टाइप करना है। टाइप करके हम सेंड करेंगे।
नीचे सेंड का बटन है ना, इस पर सेंड कर देंगे। और यहाँ जो जी का बॉक्स है, जी के बॉक्स पे हमें क्लिक करना है। जी के बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऊपर माइक का ऑप्शन है। माइक के ऑप्शन पे हमें ओपन क्रोम बोलना है, ठीक है, प्रेस करके
Open Chrome.
अब ओपन क्रोम बोलेंगे ना आप तो ओपन हमारा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाएगा। यहाँ हमें एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे प्रेस करना है और यहाँ नो thanks करेंगे। अब आप देख सकते हो हम अपने क्रोम ब्राउज़र में सर्च वाले बॉक्स में टाइप करेंगे add ROM, A double D R O M, add ROM, ठीक है। ये देखो एड रोम बाईपास, जैसे आप नेक्स्ट करोगे एड रोम फर्स्ट लिंक पे हमें क्लिक करके एड रोम के ऑफिशियल वेबसाइट पे इंटर कर जाएंगे। आप देख सकते हो ना यहाँ गैलेक्सी स्टोर, गैलेक्सी स्टोर पे क्लिक कर लेंगे एक बार। और गैलेक्सी स्टोर को हम फर्स्ट क्या करते हैं, अपडेट कर लेते हैं। पहले कंटिन्यू करेंगे इस पर, अभी ऑटोमेटिक अपडेटिंग आ जाएगा इसका। देखो अपडेट आ गया ना, तो अब क्या करेंगे हम अपडेट पे क्लिक कर लेंगे कर लेंगे। अब यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात ये है कि जब ये अपडेट हो रहा है ना, जैसे इंस्टॉलिंग होगा, हम इंस्टॉलिंग हो रहा है ना, हम बैक आ जाएंगे, ठीक है। बैक ऐसे बैक कर लेना है, क्योंकि आप बैक नहीं करोगे तो फर्स्ट पेज पे जा सकते हो। एंड्रॉयड ट्वेल्व में तो ना जाओ, लेकिन थर्टीन में तो चला जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अब दूसरी बार जब ऑटोमेटिक जब बैक करोगे आप ना, ये दूसरी बार फिर से अपडेट होने लगेगा साठ एम बी का, और ये जैसे इंस्टॉल होगा हमें बैक कर लेना है, ठीक ठीक है। चलो यहाँ तक तो हो गया। अब देखो यहाँ पे क्या करना है इस पर। अब यहाँ पे आने के बाद गैलेक्सी स्टोर पे फिर से क्लिक करेंगे, ठीक है, और फिर कंटिन्यू करेंगे, इसको अलाउ कर लेते हैं, डन, ठीक है। अब यहाँ हमें दो एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। देखो यहाँ पहला एप्लीकेशन है फाइल्स, ठीक है, F I L E S files, फिर स्पेस देंगे शॉर्टकट, यस, देखो ये आ गया ना फाइल शॉर्टकट, यही वाला एप्लीकेशन हमें इंस्टॉल करना है। दूसरा फाइल नहीं चलेगा, फाइल शॉर्टकट ही चाहिए। दूसरा फाइल शॉर्टकट बन के आ रहा है वो कर लो, लेकिन फाइल शॉर्टकट ही चाहिए, ठीक है। इसको हम इंस्टॉल कर लेते हैं। इसको इंस्टॉल करेंगे, अभी ओपन नहीं करना है। फिर से हमें दूसरा एप्लीकेशन, दो एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है यहाँ पे इंस्टॉल करना है। मतलब पहला तो हो गया फाइल शॉर्टकट, दूसरा एक्स शेयर, एक्स स्पेस नहीं, एक्स स्पेस नहीं देना है इसमें, एक्स शेयर ही करना है, ठीक है, स्पेस नहीं देना है। एक्स शेयर पे क्लिक कर लेंगे और इंस्टॉल करेंगे। अब इसको इंस्टॉल करके हमें ओपन करना रहेगा, ठीक है।
ये हमारा इंस्टॉलिंग हो रहा है। अब इसे हमें ओपन कर लेना है, ठीक है, ये है ना, इसे हमें ओपन करना है। ओपन करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऊपर वाले पे परमिशन करके ग्रांट कर देंगे। और यहाँ हम देख लेते हैं, इस पर क्लिक करके नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ हमें सेंड पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐप्स पे देख लेते हैं, कुछ नहीं आ रहा है ना इसमें। गारंट परमिशन देंगे फिर भी कुछ नहीं होगा, ठीक है। बैक करेंगे और फिर रिसीव के रिसीव पे क्लिक करेंगे। रिसीव पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं चार पाँच है ना, इस पे ओपन ओपन, यहाँ पे हमें कम से कम तीन तीन बार, एक एक पे तीन तीन बार हमें परमिशन देना, देख, ठीक है, तीन तीन बार, एक दो तीन, ठीक है। इस पे भी एक, यहाँ पे ये ले लिया, चलो ये ले लिया, छोड़ दो इसको, ये भी अलाउ कर दो, ये भी ले लिया, ठीक है। इस पे नहीं लेगा, दो तीन, ठीक है, तीन तीन बार हो गया। अब हमें बैक आना है और फिर से बैक आएंगे और यहाँ भी बैक कर लेंगे, बैक बैक और फिर से बैक। हमें आना है ऐड रोम वाले पे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद हमें ऐड रोम पे आने के बाद हमने दो एप्लीकेशन यहाँ से डाउनलोड करनी है, ठीक है। कौन कौन सी मैं आपको बता रहा हूँ। एक है नोटिफिकेशन बार, ठीक है, और दूसरा है यहाँ देखो पैकेज डिसेबलर नोटिफिकेशन बार, ठीक है, ये है। दूसरा है पैकेज डिसेबलर प्रो। तो हमें फर्स्ट नोटिफिकेशन बार को डाउनलोड कर लेना है, नोटिफिकेशन बार, ठीक है। इन दोनों एप्लीकेशंस का बहुत अहम रोल है, तो इसको हमें डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। नोटिफिकेशन बार को हमने डाउनलोड कर लिया। अब हम पैकेज डिसेबलर प्रो को भी डाउनलोड कर लेंगे और हम अपने डाउनलोड में आके देखते हैं कि डाउनलोड हुआ है या नहीं। आप देख सकते हैं हमारा दोनों एप्लीकेशन डाउनलोड हो गया है। अब देखो क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे हमने जाना है सेटिंग में, ठीक है। सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद हमको आना है प्राइवेसी में। प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद यहाँ देख सकते हैं परमिशन मैनेजर, परमिशन मैनेजर पे क्लिक करना है और यहाँ पे आना है फाइल्स एंड मीडिया, ठीक है। ये देखो फाइल्स एंड मीडिया, इस पे क्लिक करेंगे और ऊपर थ्री डॉट है ना, इस पे करके हमें शो सिस्टम कर लेना है, ठीक है। ठीक है मेरे दोस्त, यहाँ पे ये हो गया।
और सबसे स्क्रॉल करके सबसे नीचे आएंगे एक्स शेयर पे, ठीक है, जो हमने वहाँ पे डाउनलोड किया था ना, इंस्टॉल किया था, इसको हमने परमिशन देना है, अलाउ कर देना है। ये don't allow पे रहेगा, इसको हम सबसे ऊपर अलाउ कर देंगे, ठीक है। अब फिर बैक आएंगे, बैक आएंगे, बैक बैक बैक। अब यहाँ आ जाओ गैलेक्सी स्टोर में फिर, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद, गैलेक्सी स्टोर में आने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमने सर्च करना है एक्स शेयर, ठीक है। एक्स शेयर हो गया ना, इसको ओपन कर लो। ओपन करने के बाद यहाँ देखो परमिशन जैसे दिया, ठीक है। यहाँ देखो सारा एप्लीकेशन वगैरह आ गया, अभी तक नहीं आ रहा था, ठीक है ना। रिसीव पे ये देखो ओपन है ना, यहाँ पे फिर से दो तीन बार कर लो, ये नहीं ओपन हुआ तो दो तीन दो, चलो ये तो तीन शायद हो गया, तीन, चलो फिर से कर लेते हैं। बैक आ जाओ, बैक आ जाओ और बैक एक्स शेयर पे चला गया, बैक। यहाँ पे ना अब हमने जाना है फाइल्स पे, ठीक है। तो हम क्या टाइप करेंगे, files, F I L E S, फिर स्पेस शॉर्टकट, यस शॉर्टकट आ गया ना। फाइल शॉर्टकट पे क्लिक करेंगे और इसको हम ओपन कर लेंगे। ओपन हो गया ना, चलो ये ओपन हो गया। हमने दोनों एप्लीकेशन डाउनलोड में डाउनलोड में था ना दोनों एप्लीकेशन है, तो डाउनलोड में हमें क्लिक करना है। यहाँ नोटिफिकेशन बार को इंस्टॉल करना है। नोटिफिकेशन बार हमारा इंस्टॉल हो गया। अब हमने इसको ओपन करना है। ये ओपन हो गया, welcome to notification bar. यहाँ पे देखो तीन ऑप्शन है, हमें एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखो इंस्टॉल ऐप्स है ना, इस पे क्लिक करना है और नोटिफिकेशन बार ऑफ है, इस पे क्लिक करके हम यहाँ पे ऑन कर लेंगे। ये हमारा ऑन हो गया ना। अब ऊपर से शटर नीचे आएगा, ये देखो आ गया ना, देख लो शटर आ गया नीचे। अब चलो बैक आ जाओ, बैक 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 और फिर से बैक। अब यहाँ पे हमें पैकेज डिसेबलर प्रो वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे और यहाँ पे अभी ओपन नहीं करना है, शटर नीचे लाएंगे, ठीक है, और वाईफाई अपना ऑफ कर देंगे। वाईफाई ऑफ करने के बाद ओपन करेंगे, यहाँ पे अलाउ करेंगे और यहाँ क्लोज आएगा इसको। अब देखो ये इस तरह से कूदने लगा। अब हम क्या करेंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे और फिर स्क्रॉल करके आएंगे अपने प्राइवेसी में और परमिशन मैनेजर पे क्लिक करेंगे।
परमिशन मैनेजर, यहाँ क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो फाइल्स एंड मीडिया, इस पर क्लिक करेंगे और हमें यहाँ पे ढूंढना है पैकेज डिसेबलर प्रो, ठीक है। नहीं, उससे पहले हम यहाँ पे शो सिस्टम करेंगे, फिर वो शो होगा, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या ढूंढना है, पैकेज डिसेबलर प्रो। इस एप्लीकेशन पे ये देखो यहाँ ना, यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और इसको हम ऊपर वाले पे, सबसे ऊपर वाले पे अलाउ कर देंगे। यहाँ पे अलाउ करेंगे ना। अब क्या करना है, बैक आना है, बैक आना है, एडमिन तक हमें बैक बैक करते रहना जब तक कि एडमिन का कोई पेज ना आ जाए, ठीक है। अभी हमें बैक करना है, ठीक है, बैक, और यहाँ पे बैक, सेटिंग पे आ गए, बैक। ओ ये चला गया मेरा। आपका अगर एडमिन पे है तो आपको कुछ नहीं करना है, वेट करें थोड़ा सा, मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, आपका अगर चला गया है तो पैकेज डिसेबलर प्रो को फिर से हम अपडेट करेंगे, ठीक है। इस पे इंस्टॉलिंग फिर से करेंगे और यहाँ ओपन करेंगे। अगर आप पे एडमिन वाले पेज पे हो तो इस पे रुके रहो, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, अब एग्री पे क्लिक करना है और इनेबल एडमिन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इनेबल एडमिन पे क्लिक करेंगे ना। अब यहाँ एक्टिवेट अभी नहीं करना है, ठीक है, एक्टिवेट नहीं करेंगे। शटर नीचे लाएंगे और हम अपना वाईफाई एक्टिवेट नहीं करना है, वाईफाई ऑन करेंगे। यहाँ पे जब तक कि वाईफाई अपना अच्छे से कनेक्ट ना हो जाए तब तक एक्टिवेट नहीं करना है। अब आप देख सकते हैं हमारा वाईफाई कनेक्ट हो गया है। अब हमें एक्टिवेट कर लेना है, ठीक है। एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं जैसे ही वाईफाई डाटा मिलेगा ये अपना काम स्टार्ट कर देगा। यहाँ पे एग्री कर देंगे। अब यहाँ पे एक सेकंड वेट करेंगे, प्लीज़ वेट ए मिनट। और यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने है, तो हमें वेट करना है। और अब देखें यहाँ पे, यहाँ जो ऊपर सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पे हम सर्च करेंगे setup, S E T U P setup, ठीक है। सेटअप हमने सर्च करना है, फिर पहले पे चेक लगाना है, फिर एक दो तीन चार चौथे सैमसंग सेटअप विजार्ड पे हमें बीच में क्लिक करना है, बॉक्स पे क्लिक नहीं करना, ठीक है। बीच पे क्लिक किया मैंने। अब यहाँ देखो टाइम यहाँ बताता है ना, यहाँ टाइम नहीं बता रहा है अभी, अभी देखना टाइम बताएगा, ठीक है। ये देखो क्लियर डाटा लिखा है ना, यहाँ पे क्लियर डाटा, हमें इस पे क्लिक करना है। क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे और हमारा टाइम वो आ जाएगा। ये देखो टाइम आ गया ना, क्लियर डाटा जैसे मैंने किया। अब यहाँ आने के बाद हमारा बाईपास कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब इस पे इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे बैक करेंगे, ठीक है, और फिर से बैक बैक, और ये देखो यहाँ पे सेलेक्ट ए होम ऐप, ठीक है। तो हमें सैमसंग सेटअप विजार्ड पे जस्ट वंस कर देना है और आप देखो हमारा बाईपास कंप्लीट हो गया है, हमारा सेट रेडी है। गेट रिकमेंडेड ऐप्स आप देख सकते हो। अगर वीडियो आपके लिए थोड़ा भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और कोई भी प्रॉब्लम होती है फ्रेंड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ आप देख सकते हैं फिनिश। अब मैं आपको इसका एंड्रॉयड वर्जन और मॉडल भी चेक करा देता हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं सेटिंग, अबाउट, और यहाँ देखो बैक सॉफ्टवेयर वर्जन ये है ना, यहाँ देखिए आप एंड्रॉयड वर्जन ट्वेल्व, ठीक है, A zero three seven F, ठीक है मॉडल। और फ्रेंड वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।